यूपी के बरेली में ग्राम प्रधान के चुनाव में पराजित होने के बाद दवंगों ने बोड ना देने वाले गाउं के ही एक यूबक और उसकी पत्नी पर घर में घुसकर हमला कर दिया बचाने गए लोगों के साथ भी मारपीट की जिससे कई लोग घायल हो गए लेकिन फुलिस ने रिपोर्ट गर्ज नहीं की जिसकी शिकायत पीडिक ने एससपी से करते गुए कारेवाई ही की मांग की आपको बता दें बित्री चैनपुर थाना के गाउं उडेला पागीर का रहने वाला नभी रजा खान आज एससपी से शिकायत करने उनके कार्याले पहुचा जहां उसने बताया कि प्रधानी के चुनाव में गाउं का रहने वाला मुजाहिद अली विजई हुआ था और असलम अली रजा पराजित हो गई अब लगी इसलिए वाला यह था कि बाड नमबर 10 में जो बोड असलम परदान का परिवार आता है मलब हमने मुशायत को लड़ाया था इसलिए जो इंसान अच्छा काम करेगा गाउं का विकाश करेगा जनता उसी को शबड करेगी जब इन नहीं देखा कि हमारे बाड नमबर 10 में बोड कम लिक रहे हैं च़्छा örमक कि मर इसलिम परदान की पार्टी यहाँ अन यह बोड लोग इकर्ड़ाइख़ने हुए अपनी पराजय के बाद नाराज असलम और अली रजा को जब पता चला कि नभी रजा के परिवार ने उन्हें बोट नहीं दिया है तो वे उससे रंजिश मानने लगे और अकसर रास्ते में रोग कर गाली गलोज करने लगे उनके लड़के आसिफ आदल्ले ने भी अबद्रता की ग्रोज करने पर उन्होंने नभी रजा और उसकी पदनी को घर में घुसकर लाठी डंटों से हमला कर दिया जिससे सभी लोग घायल हो गए शोर सुनकर गाउं के लोग मौके पर पहुँचे जिनने देखकर सभी हमलावर फरार हो गए रटना के बात पुल से शिकायत की गई लेकिन पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज नहीं की वहीं हमलावर उन्हें लगातार धंकियां दे रहे हैं कर दे करी मुसाइट का दूसरी पाती जो थी इसकी असलंगी थी उसमें जही सब्सक्रव बोटों के लेकिया के और तुमने हमें भूंने दी thrive हमें तो यह किॉने दिए छालो यह वाला गदारी करी यह करा वो करामें क्यों नहीं दिये वे देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर